हमारे हैदरबाद के दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कोविड नाइंटीन कोरोना वाइरस इसके खिलाफ केवल हैदरबाद या तेलंगाना हिंदुस्तान में ही नहीं सारी दुनिया में जंग चल रही है इस जंग को हमें जीतना है इस जंग को जीतने के लिए कुछ मुश्किल डिसिजन भी लेने है इस जंग को जीतने के लिए आपको और हमको मिलकर सबसे पहले सोशल डिस्टेंसिंग का जो फॉर्मुला है उसको फॉलो करना होगा जैसा कि Government of Telangana ने G.O.45 निकाल कर कुछ गाइडलाइन्स दी हैं जिसके तहट केवल Essential Services को ही खुला रखा जाएगा Essential Services जैसे बच्चों के लिए दूद सप्लाई, Medicines, Hospital Facility कुछ urgent सामान जैसे समय पर सबजी खरीदना या कुछ ग्रोसरी खरीदना इसके अलावा बाकि सब चीज सब दुकान बंद रहेगी कल आप लोगों ने जनता करफ्यू को 100% सक्सेस्फुल बना कर एक determination का नमूना आपने पेश किया है मैं आप सब को इसका मुबारक बात पेश करता हूँ दोस्तों, अख़बारों में और TV चैनल में देखने से आप लोगों को पता चला होगा कि चाइना में जब ये हुआन में शुरू हुआ तो उसके पहले चाइना के जो परोसी देश हैं जैसे कोरिया, जापान, थाइलेंड, इंडोनेशिया, मलेशिया के वर इन सब देशों को ज़्यादा इंपेक्ट हुआ था लेकिन इन सब देशों ने जल्दी ही तयारी करके घर में रहकर, बंद डिक्लेयर करके लॉक डाउन करके अपने आपको बचा लिया जैसा कि आप जानते हैं, ये वाइरस बड़ा घमंडी है इसको आप जब तक अपने घर बुलाएंगे नहीं, ये खुद चल कर नहीं आएगा इसका मतलब ये है, कि जब तक आप एक इन्फेक्टेड आदमी के नजदीक नहीं जाएंगे ये वाइरस आप तक नहीं आ सकता है तो इसलिए, इससे बचने का सबसे अच्छा तरीका है घर में रहें अगर आप घर में रहेंगे, तो ये वाइरस आप तक नहीं आएगा अगर आप बाहर जाएंगे, दूसरों से मिलेंगे तो इन्फेक्टेड लोगों से ये वाइरस आप तक पहुँच जाएगा पॉड़ा शहर है, एक करोर से जादा पॉपुलेशन इस शहर का है, हमारी जिम्मेवारी बाकी सब सहरों से जादा है, आप गवर्मेंट के द्वारा दिया गया सभी गाइडलाइन्स जियो फॉटिफाइव और बाकी सब इशूज जो हमारे चीफ सेक्रेटरी सहब, हमारे डीजीपी सहब ने आज प्रेस मीक में कहा, उसको बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करें पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से law and order और traffic सभी officer को ये order दिया गया है कि सड़कों पे जो अननेसेसरी भूम रहे हैं, उनको रोका जाए, हैदराबाद शहर में किसी तरह का auto का movement अब से नहीं होगा उबर, ओला और इस तरह की टैक्सी सर्विसेस बिल्कुल allowed नहीं है आप लोग अगर ऐसे वक्त पे determination के साथ काम नहीं करेंगे, तो यह बिमारी फैलता जाएगा अख़वारों में आप लोगों ने देखा होगा, कि इटली और स्पेन शुरू में बहुत लापरवाही के साथ इस बिमारी से लड़ने का क्लाइनिंग किये उनकी लापरवाही उनके लिए बहुत महंगी पड़ी आज इटली में चाइना से ज़्यादा मौत हुआ है इस बिमारी के कारण मैं नहीं चाहता हूँ कि जिस गलतियों के कारण इटली और स्पेन में लोगों को नुकसान हुआ वो नुकसान हमारे शहर में हो इसलिए मैं आप से गुजारिश करता हूँ कि आप इस पूरे अड़्वाइस को बहुत सीरियसली ले घर के अंदर रहें घर के बाहर केवल इसेंशियल काम के लिए जाएं जहां तक रात का वक्त है तो रात को एक भी आदमी बाहर सडकों पर उनको निकलने नहीं दिया जाएगा अगर किसी को जरूरत है मेडिकल एमर्जेंसी का तो मेडिकल एंबुलेंस को बुलाएं हम लोग हैदराबाद शहर को और तेलंगाना एस्टेट को आपके लिए बचा कर रखे अगर दस इंसान गलती करती है तो ये दस इंसानों की गलतीयों के कारण पूरा शहर परिशानी में पढ़ सकता है इसलिए उन दस लोगों को आप और हम मिलकर डिसिप्लीन के साथ कंट्रोल में रखेंगे मैं पूरी उमीद के साथ आप से ये बात कर रहा हूँ कल आप लोगों ने दिखाया कि हमारा डिटर्मिनेशन क्या है वही डिटर्मिनेशन 31st मार्च तक हम लोगो दिखाना है आप और हम मिलकर हैदराबाद शहर को इस वाइरस से बचाएं अगर इतिहास के पन्नों को आप उल्टें तो आप पहले देखेंगे कि पुराने जमाने में बड़ी-बड़ी महमारी कॉलरा, स्मॉल पॉक्स इस तरह की चीज फैलती थी क्योंकि लोग अपने आप को बचा कर नहीं रख पाते थे आज जब आप और हम अच्छी तरह से जानते हैं कि अगर घर के अंदर हम रहेंगे तो अपने आप को बचा सकते हैं तो फिर बाहर सडक पर क्यों निकलते हैं मैं सब से बार-बार गुजारिश कर रहा हूँ बाहर नहीं आए पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से अब सक्त कारवाई की जाएगी अगर बिना बजह के आप बाहर निकलेंगे तो